EVM और VVPAT एक ऐसा जाल है जिसकी हर जगह चर्चा होती रही है, लेकिन सिर्फ चुनाव के समय। कभी EVM पर दाग लगा तो कभी कई सवाल उठाए गए। लोकसभा चुनाव के दौरान विपक्ष ने EVM का मुद्दा जमकर उठाया, लेकिन जैसे ही चुनाव के नतीजे घोषित हुए तो यह मुद्दा गायब हो गया। हालाँकि बीच-बीच में नेताओं ने इस पर सवाल जरूर उठाए। जो मुद्दा अचानक गायब सा हो गया था वो अब एक बार फिर से सुर्खियों में आ गया है, लेकिन इस बार EVM लौटा है तो बेदाग बनकर। अब बेदागी कैसे हुई, इस पर जो दाग क्या लग रहे थे, आपको इस पूरे वीडियो में कहानी बताते हैं कि आखिर ऐसा क्या हुआ था। दरअसल लोकसभा चुनाव में हारने वाले देश भर के कई राज्यों में अलग-अलग पार्टियों के उम्मीदवारों ने EVM पर आशंका जताई तो हर किसी के दावों की जांच शुरू कर दी गई। उम्मीदवारों की मांग के मुताबिक EVM और VVPAT का मिलान किया गया और अब, अब तक जो बात सामने आए वो एक भी सबूत नहीं मिल पाया जिसमें EVM में गड़बड़ी के दावों को सही माना जाए। EVM VVPAT checking and verification C and D यानी जांच और पुष्टि की प्रक्रिया सिर्फ तमिलनाडु में पूरी नहीं हुई है, बाकी पूरे देश से जो शिकायतें आई थी उसका समाधान हो चुका है। तमिलनाडु में भी एक दो दिन में ऐसा कहा जा रहा है कि सी एंड डी प्रोसेस पूरा होने की उम्मीद है। 1 सितंबर तक पूरे देश में EVM VVPAT की जांच और पुष्टि की प्रक्रिया पूरी कर ली जाएगी। ये बात अभी कही गई है। अब एक को हो दो को हो यह अभी क्लियर नहीं है। supreme court के आदेश पर जो जांच हुई उसमें कहा गया है कि EVM में जो छेड़छाड़ के आरोप लगाए गए थे उन आरोपों की जांच के लिए EVM VVPAT मेमोरी चेक में अब तक कोई भी खामी नहीं मिली। राष्ट्रीय चुनाव आयोग ने supreme court के आदेश पर पहली बार हर चुनाव क्षेत्र, अ, से पारित दो और, अ, दो जो उम्मीदवार हार गए थे उनकी आशंकाओं को दूर करने के लिए ये दस्तावेज और ये दरवाजे खोले कि आप एप्लीकेशन दे सकते हैं, हार के लिए दोबारा से आप गिनती करवा सकते हैं। किसी भी चुनाव क्षेत्र में, अ, हारे हुए दो प्रत्याशियों को अधिकार मिला कि वो 4 जून को लोकसभा चुनाव को में जो परिणाम आए उस परिणाम के 7 दिनों के भीतर EVM और VVPAT मिलाने की मांग कर सकते हैं। उसके लिए कुछ पैसे देने होंगे, लेकिन ये काम आपका हो जाएगा। कुल मिलाकर देखें तो जो आवेदन आए थे 8 में से सी एंड वी दो, अ, checking, C and V checking वाला, अ, वेरिफिकेशन जो है वो जांच लंबित रही। बाकी उम्मीदवार, क्योंकि ये जो दो इसलिए रही थी क्योंकि याचिका दाखिल की गई उसे खारिज कर दिया गया। दो मामलों में सी एंड डी प्रोसेस रोक दिए गए क्योंकि शिकायत करने वाले उम्मीदवार आए ही नहीं। 4 सी एंड वी प्रोसेस पूरे और किसी में कोई गड़बड़ी नहीं पाई गई। 4 में दो को रोक दिया गया, छह हो गए। अब सवाल ये उठते हैं, दो पेंडिंग है, किन किन राज्यों से ये आवेदन आए थे, किस किस ने आवेदन किए थे, कौन कौन से पार्टी के नेता शामिल थे, ये भी समझ लीजिए। लोकसभा चुनाव परिणाम आने के बाद 543 में से सिर्फ आठ चुनाव क्षेत्रों से जांच और पुष्टि की मांग वाले आवेदन प्राप्त हुए। ये आवेदन छह राज्यों के बिरानवे पोलिंग बूथों से संबंधित थे। वहीं विधानसभा चुनाव में दो राज्यों के 26 मतदान केंद्रों से जुड़े तीन आवेदन मिले थे। सबसे पहले बात करते हैं तमिलनाडु की। तमिलनाडु के वेल्लोर संसदीय क्षेत्र के उम्मीदवार एससी शनगुनम ने जांच और पुष्टि का आवेदन दिया था। तिरुधुर नगर के DMK candidate Vijay Prabhakaran V ने भी आवेदन दिया, जो कि Congress के मनिकम टैगोर से चार लाख तीन हजार उन्यासी वोटों से हार गए। दूसरा आवेदन था maharashtra से। maharashtra के अहमदनगर सीट से BJP कैंडिडेट हैं सुजय विखे पाटिल। इन्होंने भी सी एंड वी एप्लीकेशन डाला था, जो शरद पवार के गुट वाली एनसीपी कैंडिडेट नीलेश लंके से अट्ठाईस हजार वोटों के अंतर से हार गए। उसके बाद haryana से पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर की जीत पर आपत्ति जताते हुए आवेदन जारी किया गया। आवेदक ने सी एंड वी प्रोटोकॉल में ही बदलाव की मांग की, जिसे जिला चुनाव अधिकारी ने खारिज कर दिया। अब haryana के ही फरीदाबाद और करनाल से Congress के उम्मीदवार ने भी सी एंड वी एप्लीकेशन डाले थे। उन्होंने भी बोली थी कि हमारी भी जो क्षेत्र है, संसदीय क्षेत्र, उस बूथ की भी दोबारा से गिनती किया जाए। छत्तीसगढ़ की बात करें तो कांकेर लोकसभा क्षेत्र से Congress के कैंडिडेट ने सी एंड वी एप्लीकेशन डाला था। यही तेलंगाना में ज, जहीराबाद सीट पर Congress कैंडिडेट से हारने के बाद वीबी पाटिल ने सी एंड वी एप्लीकेशन डाले थे। अब बात करते हैं आंध्र प्रदेश की, क्या आंध्र प्रदेश में कौन सी सीट थी और किसने इस पर एप्लीकेशन डाला कि हमारे भी सुनी जाए। विजयनगरम लोकसभा क्षेत्र से वाईएसआर Congress कैंडिडेट है बेलन्ना चंद्रशेखर, इन्होंने भी जांच और पुष्टि की वेरिफिकेशन डाली थी। गणपति गरम और इसके अलावा जो वी वाईएसआर के प्रत्याशी हैं सी एंड वी के एप्लीकेशन दायर की गए थे। ओडिशा के विधानसभा में लोकसभा के अलावा विधानसभा भी एप्लीकेशन डाले गए थे। इसमें झारगुंडा लोकसभा क्षेत्र से बीजेडी के कैंडिडेट दीपाली दास BJP कैंडिडेट से बहुत कम मार्जिन से हार गई थी और उन्होंने तेरह मतदान केंद्रों पर EVM VVPAT मिलान की मांग की थी। ये सारे लिस्ट थे जिन्होंने एप्लीकेशन दाखिल किए थे supreme court में, उन्हीं पर यह फैसला आया। आपको यह भी बता दें कि इससे पहले supreme court ने वैलिड पेपर से चुनाव करवाने वाली VVPAT के साथ 100 परसेंट जो मैचिंग की याचिका थी उसे खारिज कर दिया था। supreme court ने फैसला सुनाते हुए यह कहा था कि लोकतंत्र सामाजिक बनाए रखने के लिए होता है और आंख मूंद कर चुनाव की प्रक्रिया पर भरोसा न करने के बिना कारण शक पैदा हो सकता है, इसलिए हम इसे खारिज करते हैं। अगर वेरिफिकेशन के दौरान यह पाया गया कि EVM के साथ छेड़छाड़ हुई है तो चुनाव आयोग उम्मीदवारों को उनकी फीस लौटाएगा। लेकिन अब जो फीस ली गई है उसमें चुनाव उम्मीदवारों को ये फीस लौटाया नहीं जाएगा। अंत में एक बात और भी आपको बता दें कि लोकसभा चुनाव परिणाम के बाद राहुल गांधी ने दुनिया के सबसे अमीर बिजनेसमैन एलन मस्क की एक पोस्ट को रीपोस्ट करते हुए एक अखबार के हवाले से एक कोट लिखा था। उन्होंने लिखा था कि भारत में EVM एक ब्लैक बॉक्स है और किसी को भी इसकी जांच करने की अनुमति नहीं है। हमारी चुनावी प्रक्रिया में पारदर्शिता, ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए और इसको लेकर गंभीर चिंता भी जताई जा रही है। जब संस्थाओं में जवाबदेही की कमी होती है तो लोकतंत्र एक दिखावा बन जाता है और धोखाधड़ी की संभावनाएं बढ़ जाती है। ये कोट करके राहुल गांधी ने ट्वीट किया था, लेकिन अब उनके ट्वीट को भी शेयर किया जा रहा है और पूछा जा रहा है तो फिर राहुल गांधी अब क्या करेंगे। यहां तक कि BJP के कई नेताओं ने भी EVM पर चुनाव में जब हार गए तो सवाल उठाए, लेकिन अब supreme court के आदेश के बाद EVM में C and V checking and verification application पर जांच में EVM भी बेदाग निकली। फिलहाल आप देखते रहिए News Tak.